आववा सरपंच केशर सिंग राजपुरोईद को सर्व सम्मती से मारवाट सरपंच संग का अध्यक्ष न्यूक किया गया शेतर के जंजरी अनमान मंदिर के प्रांगण में आयजित हुए सरपंच संग के चुनाओं में उतपस्तित सभी सरपंचों ने आववा सरपंच केशर सिंग राजपुरोईद को सर्व सम्मती से अध्यक्ष बनाया इस मौके पर सरपंच संग के नव निर्वांचित अध्यक्ष राजपुरोईद ने कहा कि सरपंचों के हितार्थ को हमेशा ततपर रहेंगे उन्होंने कहा कि कोरोना मामारी में परत्य गवंट सरपंच ने भामाशाओं के साथ मिलकर बैतर कारे किया है सरपंचों ने प्रशासन के साथ मिलकर दूद दराज के फसे हुए लोगों को खाने खिलाने जैसा हाइपो क्लोराइड का छिड़काव भी किया है उन्होंने कहा कि फिल्वाल बजट नहीं आने से विकास कारे रुके हुए हैं उनकी प्रात्मिक्ता रहेगी कि उची स्तर से प्रतिक ग्राम पंचयत में बजट आवंटित करवाया जा सके जिसे ग्राओं में विकास हो सके इसके अलावा भी सर्पंचों की कारिया में आर रही किसी प्रकार की समश्या के समाधान को लेकर वे उचिसतर तक आवाज उठाएंगे वही नवनिर्माजी सर्पंच संग के अध्यक्ष राजप्रोईत के आवा पहुंचने पर मुस्लिम समाज के सदर इमामुदिन पठान के सानिद्य में मुस्लिम समाज दुआरा स्वागत किया गया आउवा उपसरपंच मनोच सिंग सिसोधिया के सानिध्य में वार्ड पंचों ने भी सम्मान किया, इसी तरह विबिन समास दुआरा भी राजप्रोईत का भव्वे स्वागत किया गया चैचल के सभी सरपंच करोंने मुझे जो आदर दिया, समान दिया और ये पंद दिया है उसके लिए मैं हमेशा सभी सरपंचों के सिवा के अंदर तटपर रहूँगा और सभी सरपंचों के सिवा के अंदर तटपर रहूँगा हमारा प्रियास रहें के साथ कि हम जिदा परिश्च से, जिदा प्रमुक्साथ से, मुझे मंदी जी से, सबसे हम निवेतर करेंगे और प्रियास करेंगे